स्वागत है आपका civil serviceपुर यूट्यूब चैनल में। सो गाइस, आज के current affairs सेगमेंट में आज का टॉपिक है INSACOG क्या है, इसको देखेंगे। सो एग्जाम के व्यू से काफ़ी रिलेवेंट कंटेंट है, सो कोशिश करते हैं समझने का। हाल ही में भारत ने covid19 के खिलाफ लड़ने के लिए सार्स कोव टू जीनोमिक्स कंसोर्टियम यानी INSACOG नेटवर्क को पड़ोसी देशों में विस्तारित करने की घोषणा की है। मुख्य बिंदु क्या है? INSACOG जीनोमिक अनुक्रमण और निगरानी के लिए प्रयोगशाला का एक नेटवर्क है। ठीक है। भारत ट्रिप्स छूट के कार्यान्वयन के लिए भी काम करेगा, जिससे उसे क्षेत्रीय बाजारों में अपने स्थानीय विनिर्माण में विविधता लाने के लिए दक्षिण अफ्रीका के साथ सह सहयोग सह प्रायोजित किया था। महामारी के बीच भारत के विकास सहायता पैकेज के हिस्से के रूप में इसने लगभग 60 देशों के लिए 17 प्रशिक्षण मॉड्यूल आयोजित किए हैं, जो कोविड प्रबंधन के पूरे स्पेक्ट्रम पर केंद्रित है। ओके, भारत की वैक्सीन आपूर्ति। भारत ने 97 देशों और संयुक्त राष्ट्र के दो संगठनों में एक सौ बासठ मिलियन से अधिक वैक्सीन खुराक की आपूर्ति की है। इसमें म्यांमार और अफगानिस्तान को मानवीय सहायता भी शामिल है। भारत 2022 में हिंद प्रशांत क्षेत्र में खुराक की डिलीवरी के लिए क्वाड पार्टनर्स के साथ भी सहयोग करेगा। ठीक है, INSACOG क्या है? INSACOG का अर्थ है Indian SARS CoV two genetics consortium या Indian SARS CoV two consortium on genomics. यह फोरम 30 दिसंबर 2020 को भारतीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के तहत स्थापित किया गया था। यह जीनोम अनुक्रमण और भारत में covid19 उपभेदों का अध्ययन और निगरानी करने के लिए स्थापित किया गया था। यह कैसे काम करता है? INSACOG भारत भर में स्थित 38 राष्ट्रीय प्रयोगशालाओं के एक संघ के रूप में काम करता है। यह जीनोम अनुक्रमण यानी जीनोम सीक्वेंसिंग में शामिल है। यह सभी 10 प्रयोगशालाओं को आगे के शोध और अध्ययन करने के लिए 5% सकारात्मक नमूनों को INSACOG साझा करना अनिवार्य है। राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र यानी national centre for disease control यानी एनसीडीसी की नोडल इकाई द्वारा नए प्रकार के सभी नमूनों के डेटाबेस का रखरखाव किया जाता है। इसके अलावा दो राष्ट्रीय जीनोमिक अनुक्रमण डेटाबेस केंद्र नियुक्त किए गए हैं। पहला है national institute for biomedical genomics, दूसरा है C S I R institute for genomics and integrative biology. So I hope guys कि आपको एग्जाम के रिलेवेंट ये कंटेंट लगे होंगे कि ओवरव्यू INSACOG क्या है, इसका पूरा नाम क्या है, इसका गठन कब किया गया था, इनका उद्देश्य क्या है। ठीक है, so thank you so much for watching.